गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, अभिमन्यु परिवार में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम हमारा जो आज का सेशन रहेगा वो यूपी पुलिस का जो पेपर चल रहे हैं उसका हम पेपर सोल्व करेंगे। उसके मैंने ट्वेंटी क्वेश्चन लिखे हैं रीजनिंग के, तो रीजनिंग के क्वेश्चन आज सोल्व करेंगे। तो देखो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। यूपी पुलिस का पेपर है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो अपना रहेगा वो देखो, यदि आप शुरुआत में पश्चिम की ओर मुंह करके 270 डिग्री दक्षिणावर्त मुड़ते हैं तो बताओ आप किस दिशा में खड़े। एक आसान सा पेपर आया है यूपी पुलिस की, जो रीजनिंग और मैथ आई है वो बहुत आसान बच्चों वाले क्वेश्चन, आर्मी का लेवल का भी पेपर नहीं आया है, ठीक है। यदि आप शुरुआत में पश्चिम की ओर मुंह करके, तो देखो इधर देखो, ये जो डायरेक्शन होती है वो नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, ठीक है। पूर्व है, उत्तर है, दक्षिण है और पश्चिम है। यदि आप शुरुआत में पश्चिम की ओर मुंह करके खड़े, यानी कि शुरुआत में उस आदमी का मुंह किधर है, पश्चिम की ओर, यानी पश्चिम की ओर है। फिर 270 डिग्री दक्षिणावर्त, दक्षिणावर्त का मतलब क्या होता है, दाईं तरफ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन। दक्षिणावर्त का क्या मतलब होता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो वो 270 डिग्री क्लॉकवाइज घूमना है उसको। तो इस आदमी का मुंह अभी पश्चिम दिशा में है, ऐसा क्वेश्चन कह रहा है, और उसको 270 डिग्री दक्षिणावर्त घूमना है। तो जिस व्यक्ति का मुंह पश्चिम दिशा में होता है उसका जो राइट हैंड होता है ना वो कहाँ होता है, ऊपर की तरफ होता है, क्लॉकवाइज ऊपर की तरफ होगा। क्लॉकवाइज का मतलब घड़ी की दिशा में चलना है उसको, और कितना डिग्री चलना है, 270 डिग्री। तो यहां से यहां तक आएगा तो 90 डिग्री हो गया, फिर यहां से यहां तक आएगा तो 90 डिग्री हो गया, फिर यहां से यहां तक आएगा तो बताओ 270 डिग्री हो जाएगा नहीं हो जाएगा? क्योंकि मुख्य दिशाओं के बीच में कितने डिग्री का कोण होता है, 90 90 90 90। तो बताओ उस आदमी का मुंह अब कौन सी दिशा में हो जाएगा, दक्षिण दिशा में हो जाएगा। ये अपना क्वेश्चन है, क्लियर है। सिंपल सा क्वेश्चन था दूरी दिशा का, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर दक्षिण। नेक्स्ट देखो, पच्चीस छत्तीस उनचास ए इक्यासी बी और 121 ऐसा उसने लिखा है। ए और बी की जगह क्या आएगा ऐसा हमसे पूछा है उसने। तो ये जो पैटर्न चल रहा है ये एक स्क्वायर का पैटर्न चल रहा है। किसका पैटर्न चल रहा है, स्क्वायर का पैटर्न चल रहा है। यहां से हमें समझ में आता है कि ये पांच का स्क्वायर है, ये छह का है, ये सात का है। तो यहाँ आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौसठ, ये नौ का स्क्वायर है, और यहाँ दस का स्क्वायर कितना आएगा, सौ, और यहाँ एक सौ इक्कीस मतलब किसका स्क्वायर है, ग्यारह का स्क्वायर। तो यहाँ वर्ग चल रहे हैं, लगातार संख्याओं के वर्ग चल रहे हैं, तो ए और बी की जगह चौसठ और सौ आ जाएगा। क्लियर है, आसान सा क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी सीरीज का ही क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ आपके पास में देखो आपको स्क्वायर भी दिख रहे हैं और क्यूब भी दिख रहे हैं, इसका मतलब डबल सीरीज चल रही है। मैं इसको ऐसे देखूं तो।
ठीक है, देखो ये एक का स्क्वायर है, ये आपका तीन का स्क्वायर है, ये पांच का स्क्वायर है, तो अब यहाँ क्या आना चाहिए, सात का स्क्वायर, जो कितना होता है उनचास। ये देखो ये एक का क्यूब है, ये आपका तीन का क्यूब है, ये पांच का क्यूब है और ये किसका क्यूब है, सात का क्यूब है। तो डबल डबल सीरीज चल रही है इसके अंदर, तो अपना आंसर जो होना है वो क्या होना है, 49 होना है। एक का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर और अब सात का स्क्वायर आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर 49। सिंपल क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन वर्ग और क्यूब के ऊपर डिपेंड है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कौन सा अलग है। अलग का मतलब डिफरेंट बताना है आपको, क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण, बेमेल छांटना, समझ में आई बात। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, एक ऑप्शन में वर्ग यानी स्क्वायर, गोला मतलब स्पेयर, वृत्त यानी सर्किल और त्रिभुज यानी ट्रायंगल। ये चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से डिफरेंट क्या होगा, वर्ग, वर्ग, स्पेयर, स्पेयर और वृत्त, ठीक है, और त्रिभुज ट्रायंगल। त्रिभुज, वृत्त और वर्ग, ये तीनों टू डी फिगर है। क्या है, टू डी फिगर है। और गोला जो है वो आपका क्या है, थ्री डी फिगर है। गोला मतलब फुटबॉल है, आपकी गेंद है, कांच की गोली है, ये सब थ्री डी फिगर में आते हैं, स्पेयर में आते हैं। तो थ्री डी, ये थ्री डी फिगर है, बाकी दोनों टू डी फिगर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर गोला हो गया, क्योंकि तीन ऑप्शन एक जैसे हैं, एक ऑप्शन क्या है अलग है, वो ही हमें बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, ये एनालॉजी का क्वेश्चन है, समरूपता का। इन दोनों के बीच में जो रिलेशन है वो इन दोनों के बीच में रिलेशन होगा। P और Q के बीच में रिलेशन ये है कि P से अगला जो लेटर है वो Q ही है, तो बताओ T के अगला जो लेटर आएगा वो Q क्या आ जाएगा, U। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, U। ऐसा सिंपल पेपर आया है, ठीक है। बच्चों का फिफ्थ क्लास का जो लेवल होता है ना, वो भी नहीं है इस पेपर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक ये त्रिभुज दे रखा है जो शिक्षित लोगों को बताता है, एक सर्किल दे रखा है जो नौकरी पेशा लोगों को बताता है, और एक स्क्वायर दे रखा है जो पिछड़े लोगों को बताता है। क्लियर है यहाँ से? तो उसने ये पूछा है, और इसमें कुछ नंबर लिखे हुए हैं, इवेंट डायग्राम से क्वेश्चन है। उसने पूछा कि पिछड़े माने जाने वाले कितने व्यक्ति शिक्षित नहीं है। पिछड़े माने जाने वाले व्यक्ति, पिछड़े माने जाने वाले व्यक्ति माने जाने वाले कितने व्यक्ति शिक्षित नहीं है, वो पिछड़े होने चाहिए, वो जो लोग हैं वो पिछड़े होने चाहिए। इसका मतलब वो नंबर इसके अंदर आना चाहिए।
ठीक है। दूसरा वो क्या कह रहा है कि वो व्यक्ति शिक्षित नहीं होने चाहिए, शिक्षित नहीं होने चाहिए, इसका मतलब क्या हुआ? ये तो इस त्रिभुज के अंदर जो लोग आएँगे वो तो सभी के सभी क्या आएँगे? शिक्षित आएँगे। मैं चाहता हूँ कि वो शिक्षित नहीं हो, इसका मतलब वो नंबर इस त्रिभुज के अंदर नहीं आना चाहिए, शिक्षित नहीं होने चाहिए, ऐसा कह रहा है। शिक्षित नहीं होने चाहिए, इसका मतलब वो नंबर इस त्रिभुज के अंदर नहीं आना चाहिए। आठ छह तीन ग्यारह, ये तो मेरा आंसर हो ही नहीं सकता, ये तो सारे एजुकेटेड लोग हैं। मैं कह रहा हूं पिछड़ा तो होना चाहिए लेकिन साथ में शिक्षित नहीं होना चाहिए, तो शिक्षित नहीं होना चाहिए इसका मतलब ये लोग होने चाहिए। तो पिछड़े पिछड़े माने जाने वाले कितने व्यक्ति शिक्षित नहीं है, शिक्षित नहीं है। तो ये जो सत्रह लोग हैं, ये तो खाली सत्रह जो लोग हैं वो पिछड़े हैं और शिक्षित भी नहीं है, शिक्षित भी नहीं है। इसके बाद देखो ये पांच जो लोग हैं ये क्या है, नौकरी पेशा वाले लोग हैं, शिक्षित ये भी नहीं है। और ये जो सात लोग हैं ये तो क्या है, ये तो सात लोग आपके पिछड़े ही नहीं है। अरे ये सात लोग तो क्या है, पिछड़े ही नहीं है, तो ये भी मेरा आंसर होने का कोई चांस नहीं है। पिछड़े होने चाहिए, इसका मतलब इस इसके अंदर आना चाहिए, और शिक्षित नहीं होना चाहिए मतलब इसके अंदर तो नहीं आना चाहिए। तो सत्रह और पांच इस क्वेश्चन का क्या है आंसर, सत्रह और प्लस पांच क्या हो जाएगा, बाईस। बाईस लोग, बाईस पिछड़े लोग ऐसे हैं जो शिक्षित नहीं है। अब आप कहोगे कि सर ये पांच तो नौकरी पेशा में भी है, तो नौकरी पेशा तो हमें लेना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन वाले ने मना नहीं किया नौकरी पेशा वाले के लिए, उसने तो ये कहा कि पिछड़ा होना चाहिए और शिक्षित नहीं होना चाहिए, तो पिछड़ा है और शिक्षित भी नहीं है, सात तो मैं तो ले रहा हूं, सात तो नहीं मतलब पांच, क्लियर है, इसका आंसर बाईस है। नेक्स्ट देखो, गलत पद बताना है, गलत पद बताना, एक सीरीज दे रखी है, सीरीज में जो गलत पद कौन सा है, गलत पद का मतलब है जहां सीरीज फॉलो नहीं हो रही है वो अपना आंसर है। तो देखो यहाँ कितना प्लस हो रहा है इन दोनों के बीच में, तीन, फिर कितना प्लस हो रहा है छह, ठीक है, और तेरह इक्कीस के बीच में आठ, फिर यहाँ कितना प्लस हो रहा है इक्कीस, चौंतीस में से इक्कीस जाएगा, हैं तेरह प्लस हो रहे हैं, कितना प्लस हो रहे हैं, तेरह प्लस हो रहे हैं। तो क्या हो सकता है, जैसे तीन प्लस हुए, फिर छह प्लस हुए, फिर नौ प्लस हो सकते हैं, और फिर कितने प्लस हो सकते हैं, बारह प्लस हो सकते हैं। ऐसा सीरीज बन सकती है कि तीन प्लस हुए, छह प्लस हुए, यदि यहाँ नौ प्लस होते, नौ प्लस होते तो तेरह और नौ क्या होता, बाईस, क्या होता? बाईस, नौ और फिर चौंतीस में से बाईस जाता तो कितना बच जाता? बारह। फिर कितने प्लस होते? बारह। तो देखो फिर सीरीज़ बन जाती। तीन प्लस हुई है, फिर छह प्लस हुए, फिर नौ प्लस हुए, फिर बारह प्लस हुए। तो ये प्रॉपर सीरीज़ बन जाती है ना। ये सीरीज़ कहाँ टूटी? ये सीरीज़ टूटी आपकी किसकी वजह से? 21 की वजह से। यदि 21 की जगह 22 कर दूँ तो ये सीरीज़ पूरी सही बन जाती, नहीं बन जाती है। यहाँ तीन प्लस होंगे, फिर छह, फिर नौ और फिर बारह। यदि यहाँ इक्कीस की जगह क्या हो, बाईस। लेकिन जैसे इक्कीस लिखा, तीन प्लस छह प्लस आठ प्लस फिर तेरह प्लस, तो कोई पैटर्न ही नहीं बन रहा। तो यही मेरा क्या हो जाएगा आंसर। जो जो नंबर, जिस नंबर के ऊपर सीरीज़ फॉलो नहीं हो, टूट जाए, वही नंबर अपना क्या है, गलत पद है। क्लियर है? नेक्स्ट देखो, ये कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है और कह रहा है कि इस शब्द को ये लिखा जाता है, तो बताओ इस शब्द को क्या लिखेंगे। तो सबसे पहले देखो कि एस जो आता है वो कितने नंबर पे आता है, उन्नीस पे। सी कितने पे आता है, तीन पे। आर अठारह पे, ए एक पे, और फिर उसके बाद क्या लिखा है, बी दो पे, फिर बी दो पे, एल बारह पे, ई पांच पे। कुछ नहीं, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, इनके नंबर लिखे हुए हैं। क्या लिखे हुए हैं? नंबर लिखे हुए हैं कि कौन सा अक्षर कितने नंबर के ऊपर आ रहा है। वर्णमाला में इंग्लिश अल्फाबेट में कौन सा लेटर कितने नंबर पे आ रहा है, ये चीज लिखी हुई है। तो हमें याद है कि एस कितने नंबर पे आता है, उन्नीस पे आता है, टी ट्वेंटी बीस पे, यू इक्कीस पे, एन चौदह पे, फिर चौदह पे, फिर पांच और फिर चार। ये इस क्वेश्चन का क्या है आंसर। कोडिंग डिकोडिंग का एक सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्या कहा है उसने, नेक्स्ट उसने चार ऑप्शन दिए हैं और इन चार ऑप्शन में वो ये कह रहा है कि डिफरेंट ऑप्शन कौन सा है, अलग ऑप्शन कौन सा है, अलग बताना है। तो ये भी आसान है। चार और नौ इन दोनों को देखते हैं तो ये दोनों ही वर्ग है, ये दो का वर्ग है और ये किसका वर्ग है, तीन का वर्ग है। ये सात का वर्ग है और ये नौ का वर्ग है, ये चार का वर्ग है और ये पांच का वर्ग है। तो ये ऑप्शन, ऑप्शन फर्स्ट, सेकंड और लास्ट, इन तीनों ऑप्शन के अंदर वर्ग है किसी न किसी संख्याओं के, लेकिन ये क्या है आपका क्यूब है, ये दो का क्यूब है और ये तीन का क्यूब है, तो ये वाला ऑप्शन अलग हो जाएगा। समझ में आई बात? तीन ऑप्शन में वर्ग दे रखे हैं किसी न किसी संख्याओं के और इसमें क्यूब दे रखा है। सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कह रहे हैं कि सी ए टी को डी बी यू लिखा जाता है तो डी ओ जी को क्या लिखेंगे? ये भी कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। देखो सी से डी हुआ, क्या हुआ, प्लस वन हुआ। ए से बी हुआ, प्लस वन हुआ। टी से यू हुआ, क्या हुआ, प्लस वन। यानी एक एक अक्षर प्लस करके लिख रहा है, एक एक अक्षर प्लस करके लिख रहा है। तो हम भी यहाँ प्लस करेंगे, डी से ई कर देंगे, ओ से पी कर देंगे और जी से क्या कर देंगे, एच कर देंगे। एक एक अक्षर प्लस करके लिख दो। यदि एक एक अक्षर प्लस हो रहा है तो प्लस करके लिख दो, माइनस है तो माइनस करके लिख दो। क्लियर है? तो पहले हमें इन दोनों के बीच में लॉजिक देखना होता है, फिर जो लॉजिक हमने पता किया है उसी लॉजिक को आप लगा दो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये एनालॉजी का क्वेश्चन है कि दस्ताने और हाथ में क्या रिलेशन है, कि दस्ताने कहाँ पहने जाते हैं, हाथ में पहने जाते हैं, तो मोजे कहाँ पहने जाएंगे, फिर पैर में पहने जाएंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, एक साधारण सा क्वेश्चन है, समझ में बात, एकदम ही लो लेवल का पेपर। ट्वेंटी क्वेश्चन तो आपके सामने रीजनिंग रीजनिंग के मैंने कर दिए हैं आज के दिन। Question number eleven, question number eleven आपका टेन और इलेवन दोनों हो गए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष यान, तो गोताखोर क्या होगा? तो देखो अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष यान, तो अंतरिक्ष यात्री जो है वो अंतरिक्ष यान में ही जाएगा। अंतरिक्ष यात्री कहाँ जाएगा? अंतरिक्ष यान में जाएगा। तो गोताखोर कहाँ जाएगा? साइकिल में। साइकिल में गोताखोर का क्या काम बताओ? हवाई जहाज में गोताखोर, कार में बताओ किस में जाएगा? पनडुब्बी में। पनडुब्बी जानते हैं हम, ठीक है, पनडुब्बी में। तो गोताखोर का संबंध किससे होगा? पनडुब्बी से। अंतरिक्ष यात्री का संबंध अंतरिक्ष यान से, वैसे ही गोताखोर का संबंध किससे हो जाएगा? पनडुब्बी से हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, अनीस की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा, मान लो ये कोई लड़का है अनीस, ठीक है, अनीस की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा, क्या कहा महिला ने? अनीस की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा, उसकी माँ, किसकी माँ? अनीस की माँ, उसकी माँ, उसकी माँ मेरी माँ की, किसकी माँ की? महिला की माँ की इकलौती बेटी है। कौन? महिला की जो माँ है ना, महिला की, उसकी माँ, किसकी माँ? अनीस की माँ, मेरी माँ की, मेरी माँ की मतलब महिला की माँ की वो इकलौती बेटी है। कौन? इसकी माँ। तो वो महिला अनीस से किस प्रकार संबंधित होगी? क्वेश्चन कर सकते हो, आसान है। क्या आएगा आंसर इसका? देखो, देखो इधर, तो यहां महिला की माँ हो गई, ठीक है। तो एक महिला ने अनीस की तरफ इशारा कहा और क्या कहा कि इस अनीस की जो मम्मी है वो मेरी मम्मी की, मेरी मम्मी की इकलौती बेटी है, मेरी मम्मी की इकलौती बेटी है, तो मेरी माँ की इकलौती बेटी है, उसकी माँ मेरी माँ की इकलौती बेटी है। तो बताओ ये महिला, ये महिला इस अनीस की क्या हुई? माँ हुई। कौन हुई? माँ हुई।
देखो क्या था कि उसने कहा कि इस अनीस की जो माँ है वो मेरी माँ की इकलौती बेटी है। इकलौती मतलब वो महिला एक ही है, वो ही इस अनीस की क्या है, माँ है, और वही अपनी माँ की इकलौती बेटी है। क्लियर है? तो उसने पूछा कि वो महिला अनीस से कैसे संबंधित है, तो अनीस उस महिला को क्या बोलेगा, अनीस उस महिला को क्या बोलेगा, माँ बोलेगा। क्या बोलेगा, माँ बोलेगा। इस क्वेश्चन का आंसर माँ बेटे हैं दोनों। समझ में आई बात। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकलौती का मतलब वो खुद ही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तीन छह आठ बहत्तर और तीन सौ साठ। तो नेक्स्ट पद क्या आएगा, देखो यहां से क्या हो रहा है, कितना, तीन छह आठ नहीं है, सॉरी अठारह है, कितना है, अठारह है, कितना है, अठारह है। तो देखो तीन से छह, तीन दूनी छह, छह ती अठारह, अठारह चौक बहत्तर और बहत्तर इंटू पांच, बहत्तर इंटू बहत्तर इंटू पांच तीन सौ साठ। देखो ये एटीन है, इसको चेंज कर लेना। यहाँ तीन दूनी छह हुआ, छह ती अठारह, दो से गुणा, तीन से गुणा, चार से गुणा, पांच से गुणा, छह से गुणा होगा। छत्तीस इंटू छह करेंगे दो सौ सोलह और जीरो, इक्कीस सौ साठ इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, यदि तीन क्रमागत सम संख्याएं, क्रमागत का क्या मतलब होता है, क्रमागत का मतलब होता है लगातार, क्या लगातार, कॉन्जुगेटिव नंबर, लगातार का जैसे दो चार छह आठ, ये लगातार सम संख्याएं हैं, ठीक है। सम संख्या मतलब इवन नंबर, ऐसी संख्या जो किससे डिविजिबल हो, दो से डिविजिबल। उन तीनों का जो योग है वो कितना है, अठहत्तर है। यदि तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग अठहत्तर है तो बताओ दूसरी सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। जैसे एक मिनट बोर्ड पे देखना, जैसे A B C, A B C, ये तीन संख्याएं हैं और तीनों सम संख्याएं हैं और तीनों लगातार हैं, जैसे दो चार छह, दो चार छह, ठीक है। अब इन तीनों को जोड़ते हैं ना तो कितना आता है, अठहत्तर आता है। तो मैंने पूछा कि दूसरी सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, दूसरी सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, यही तो होगी। अरे दूसरी सबसे बड़ी तो यह होगी, इससे छोटी ये होगी और इससे छोटी ये होगी। समझ में आई बात। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, तो मन मेरे को ये बताओ कि ये जो बीच वाला है वो एक तरह से औसत ही तो है। अरे बीच वाली संख्या अपने आप में क्या होती है, औसत होती है। इसका मतलब बीच वाली संख्या इनका औसत है, तो दो इसके पहले दो इसके बाद में। जैसे मान लो मैं ऑप्शन लूं चौबीस, क्या लिया चौबीस, यानी दूसरी सबसे बड़ी संख्या चौबीस है, तो इसके आगे वाली क्या होगी छब्बीस, इसके पहले वाली क्या होगी बाईस। जोड़ो देखिए अठहत्तर आता है क्या, नहीं आएगा। छब्बीस और चौबीस के पचास, और ये तो क्या आ जाएगा बाईस, सेवेंटी टू ही आएगा। यहां से देखो यदि ये छब्बीस है तो ये 26 है तो ये कितना आएगा? 28, और ये कितना आएगा? 24, तीन लगातार है तो 26 और 24 कितने? 50, 50 और 28 कितने हो जाएंगे? 78। बताओ तीनों का योग हो रहा हो नहीं हो रहा? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? 26 है। ऐसे सोचना थोड़ा सा, ठीक है। बाकी ऐसे नहीं करना x, x plus two, x plus four, ऐसे नहीं करना है, दिमाग लगाना है थोड़ा सा कि दूसरी सबसे बड़ी संख्या बतानी। दूसरी का मतलब तीन ही तो संख्या है, तो बीच वाली संख्या बतानी। बीच वाला इनका क्या होगा? एवरेज, औसत होगा। तो बीच वाली संख्या यदि 26 है तो इसके पहले 24, इसके बाद में 28, तीनों को जोड़ो देखे 78 आ रहा नहीं आ रहा है, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा? 26। तो दूसरी सबसे बड़ी संख्या 26 है, सबसे बड़ी संख्या 28 है, सबसे छोटी संख्या क्या, क्या हो जाएगी? 24 हो जाएगी। क्लियर है? नेक्स्ट देखो, यदि पश्चिम को दक्षिण पश्चिम से बदल दिया जाए, बोर्ड पे देखना, आसान सा क्वेश्चन है। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है और ये क्या है? ईस्ट है। क्लियर है? ये आपका नॉर्थ ईस्ट है, ये क्या है? साउथ ईस्ट है, ये क्या है? साउथ वेस्ट है और ये क्या है? नॉर्थ वेस्ट है। अब देखो इधर वो क्या कह रहा है, वो आपसे ये कह रहा है कि पश्चिम को दक्षिण पश्चिम से बदल दिया जाए। पश्चिम कहाँ है? ये रहा। और पश्चिम को किससे बदल दे? दक्षिण पश्चिम। इसका मतलब पश्चिम को दक्षिण पश्चिम से बदल दे तो यहां दक्षिण पश्चिम होगा। पश्चिम को दक्षिण पश्चिम से बदल दिया जाए, ऐसा उसने कहा। देखो पश्चिम को दक्षिण पश्चिम से बदल दिया जाए, यानी पश्चिम की जगह कौन आ जाए? दक्षिण पश्चिम। तो फिर ये कहां जाएगा? ये वाला पश्चिम यहां आ जाएगा। तो फिर ये कहां जाएगा? ये नॉर्थ वेस्ट यहां आएगा। तो फिर ये कहां जाएगा? नॉर्थ कहां आएगा? नॉर्थ यहां आएगा। ये नॉर्थ ईस्ट इस जगह पे आएगा। ईस्ट कहां आएगा? इस जगह पे। तो साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट इस जगह पे आएगा। तो साउथ कहां चला जाएगा? इस जगह पे चला जाएगा। तो उसने क्या पूछा हमसे? उसने हमसे पूछा कि उत्तर किसमें, उस उत्तर किससे बदल जाएगा? उत्तर देखो, उत्तर ये था, उत्तर किससे बदल गया? देखो नॉर्थ वेस्ट से। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नॉर्थ वेस्ट। क्या है? नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम से बदल जाएगा। उत्तर को किससे बदल देंगे? उत्तर पश्चिम से बदल दिया जाएगा। समझ में आ गई बात? उसने कहा कि पश्चिम की जगह, पश्चिम की जगह दक्षिण पश्चिम आ गया, तो पश्चिम की जगह दक्षिण पश्चिम आ गया तो सभी दिशाएं घूम जाएगी आपकी। क्लियर है? नेक्स्ट देखो, वो कह रहा है कि 95474 को के जी एफ आई एफ लिखा जाता है, तो बताओ इसको क्या लिखेंगे? 9, ये 9 है, 9 और के कितने पे आता है? 7 पे, सॉरी 11 पे, तो 9 से 2 बढ़ा 11, ये 7, ये 6, ये 9 और ये 6। तो यहां से देखो 9 से 11 2 प्लस, 5 से 7 2 प्लस, 4 से 6 2 प्लस, 7 और 2 9 और 4 और 2 6। दो दो अक्षर क्या कर रहा है वो बढ़ा के लिख दिया उसने।
दो दो अक्षर उसने क्या कर दिया? बढ़ा के लिख दिया। तो हम भी दो दो अक्षर क्या करेंगे? लिख देंगे। आठ और दो दस दस पे कौन आ जाएगा? जे। दो और दो चार चार पे कौन आएगा? डी। एक और दो तीन पे सी। चार और दो छह पे कौन? एफ़। और तीन और दो पाँच पाँच पे कौन आ जाएगा? ई। तो J D C F E. J D C F E. Option number B इस क्वेश्चन का क्या है? आंसर है। क्लियर है? सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ये भी कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है कि एग्जामिनेशन को ये वर्ड लिखा जाता है तो बताओ इसको क्या लिखेंगे? तो हम देखेंगे इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है। तो देखो अपोजिट लेटर है, क्या है? अपोजिट। इवनिंग, कक्ष, आज, मन, इंडियन रेलवे, मन, आज, जीटी, इंडियन रेलवे, लव और मन, ये क्या है? अपोजिट लेटर है। क्या है? अपोजिट लेटर है। अपोजिट लेटर का मतलब हम जानते हैं अच्छी तरह से कि ए है वो लेफ़्ट हैंड से एक नंबर पे आता है तो जेड है वो राइट हैंड से एक नंबर पे आता है, बी दो नंबर पे आता है तो वाई उधर से दो नंबर पे आता है। ये ट्रिक लिखाई थी हमने आज, बाई, कक्ष, दूध वाला, evening, father uncle, GT, Honey Singh, ठीक है। तो इसका भी अपोजिट डब्लू दूध वाला, डी इंडियन रेलवे, आई, फिर Indian railway, R, GT, evening और मन, ये इनका क्या हो जाएगा? अपोजिट लेटर। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 19, ये एक रैंकिंग का क्वेश्चन है कि एक कक्षा में सांबू ऊपर से दसवें नंबर पे, ये कक्षा है, क्लियर है। इस कक्षा में सांबू, सांबू नाम का कोई लड़का है, ये सांबू नाम का कोई लड़का है, वो ऊपर से कितने नंबर के ऊपर है? दसवें नंबर। एक कक्षा में सांबू है, वो ऊपर से दसवें नंबर पे है तथा नीचे से कितने नंबर के ऊपर है? छत्तीस। एक लड़के का स्थान आपको एक कक्षा में एक लड़के का स्थान ऊपर से भी पता है और नीचे से भी। इस सांबू की पोजीशन आपको ऊपर से भी पता है और नीचे से भी पता है, तो कक्षा में टोटल कितने छात्र है वो हम आराम से बता सकते हैं। टोटल बच्चे बताने की टोटल कितने हैं, तो 10 बच्चे ये हो गए। ऊपर से कितने नंबर पे? ऊपर से सांबू 10 नंबर पे है और नीचे से सांबू कितने नंबर पे है? 36। 36 और 10 कितना हो गया? 46। 46 ऑप्शन में 101% मिलेगा, जो क्या है? गलत आंसर है। क्यों? क्योंकि इस 46 के अंदर सांबू की काउंटिंग कितनी बार हो गई है? दो बार। सांबू ऊपर से भी आ गया है काउंट और नीचे से भी काउंट हो गया है, तो एक माइनस कर देंगे तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? 45। तो ध्यान रखना है कब प्लस वन करना और कब माइनस वन करना है। प्लस वन तो हम तब करते हैं जब दूसरी तरफ से रैंक बतानी हो, और जब टोटल निकालना हो तो हमेशा क्या करते हैं? माइनस वन करते हैं। क्लियर है? आसान सा क्वेश्चन है। और आज का अपना ये लास्ट क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन भी आपका दूरी दिशा से ही है। तो दूरी दिशा में देखो, दिशाएं आपको पता है, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पश्चिम है और ये पूर्व है। क्लियर है? एक व्यक्ति 15 मीटर पूर्व की ओर जाता है, 15 मीटर पूर्व की ओर, पूर्व इधर है तो 15 मीटर येलो पूर्व की ओर चला गया, ठीक है। फिर बाएं मुड़ता है, इस आदमी का बायां किधर होगा? ऊपर की तरफ होगा, और कितना मीटर चलता है? 10 मीटर। आपने 15 को इतना बड़ा लिया है तो 10 को थोड़ा कम ले लो, ठीक है, 10 मीटर चलता है। फिर दोबारा बाएं मुड़ता और 15, फिर बाएं मुड़ेगा और 15, बताओ इसके बिल्कुल एकदम सीध में आएगा, ठीक है, 15 मीटर चलता है, 10 मीटर। फिर तो बताओ शुरुआती बिंदु से कितनी दूर है? तो शुरुआती बिंदु उसका ये था, तो ये वाली जो दूरी है बताओ ये कितनी है, जितनी ये है उतनी तो है, तो वह शुरुआती बिंदु से कितना दूर है? 10 मीटर है। और यदि हमसे वो ये पूछ ले कि शुरुआती बिंदु से कितना दूर और किस दिशा में है, तो शुरुआती बिंदु से वो 10 मीटर दूर और कौन सी दिशा में है? उत्तर दिशा में। कौन सी दिशा में है? तो इस पॉइंट से वो नॉर्थ के अंदर ही है। क्लियर है? तो ये अपना इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है। आज हमने टोटल ये 20 क्वेश्चन करे हैं। यूपी पुलिस का 23 या 24 अगस्त का एक पेपर है ये, उसके मैंने उसमें से 20 क्वेश्चन लिए हैं रीजनिंग के, ठीक है। यदि किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो, कोई समझ में नहीं आए तो आप कमेंट में बताना। बाकी क्लास हम कल करेंगे, बाकी के क्वेश्चन। ओके, जय हिंद।